हजारी बग बिहारी गल्स हाई अस्कूल के प्रांगर में दिनांग 31 मई से दो जुन दो हज़े शौपेश तक आंत्रिंग सत्संग समहारों आयोजित हुआ इस सत्संग समहारों में देश के विभिन राजियों से सत्संगी भाई भनुनी बड़ी संख्या में भाग लेकर इस आंत्रिंग सत्संग समहारों को सफल बनाने में अपना सराहनिय युगतान दिया रामश्रम सत्संग मथुरा उपकेंडर हजारीबा के तत्वधान में तीन निवसिय आंत्रिक सत्संग समहारों के पाँचवे ससमापन सत्र में अपने आश्विर वचन में परम पूजे आलोग भयाजी एवं परम पूजे अमीद भयाजी ने गुरु की माता पर विस्त्रित रुप से चर्चा करते वे उपस्थित सत्संगी भाई वहनों को गुरु से लगाओ एवं गुरु महराज की बताये आदर सो पर समर्पित कर देने क्यावशक्ता पर जोर देते वे कहा कि गुरु महराद सुहाब सच्छी भक्ती प्रेम एवं शद्धा के भूके होते हैं वो अपनी साध्यकों के कल्यान के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं हमें जरूरत है अपने आंद्रिक सुधिकरन के द्वारा अध्यात्मे के उस अवस्था में पहुशने के जहाँ पर हमारा आत्मा का प्रमात्मा से मिलन हो उन्होंने कहा कि इस अवस्था में पहुशने के लिए मनुश्य को नियमित साथना एवं सची शद्धा एवं लगन के आवशकता होती है इस अवसर पर उन्होंने सभी सत्संगी भाई बहनों के सुखमाई एवं सांती में जीवन की काम ना की हजारीवक ब्योरो प्रदीप पाठक की रिपोर्ट